बच्चों एग्जामिनेशन के लिए आज मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर का सीरीज लेके आया हूँ और ये क्वेश्चन आंसर का सीरीज बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है बच्चों, क्योंकि इसमें बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन हैं जो कि पीछे के सालों में तुमसे पूछे गए हैं। तो तुम चाहे किसी भी बोर्ड के हो या फिर तुम यूपी बोर्ड के हो, बिहार बोर्ड के हो, जैक बोर्ड के हो, यह तुम्हें जरूर मदद करेगा तुम्हारे एग्जाम में। चलो हम लोग देखते हैं यहाँ पर बहुत सारे ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि तुम्हारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बच्चों, और मुझे उम्मीद है कि तुम इनके आंसर्स भी जानते होगे। यदि नहीं जानते हो तो इनको अभी याद कर लो या बाद में याद कर लेना। तो यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर हम लोग भौतिकी, रसायन और जीव विज्ञान से संबंधित क्वेश्चंस को देखने वाले हैं। पूरे चैप्टर्स के क्वेश्चन को एक साथ देखेंगे तो कुछ क्वेश्चंस है। देखो सबसे पहला क्या क्वेश्चन है, विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र लिखिए। तो विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र क्या है बच्चों, C A O C L two है। तो यहाँ पर विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र है बच्चों। इसी तरीके से तुम क्या करना, और भी जो सूत्र है जैसे कि तुम जो फेरस सल्फेट हेमीहाइड्रेट है उसे क्या कहते हैं, फेरस सल्फेट जो हाइड्रेटेड है उसे क्या कहते हैं, प्लास्टर ऑफ पेरिस इसे कहते हैं, पता है ना। और जिप्सम किसे कहते हैं, तो जिप्सम क्या हो गया बच्चों, C S O four dot two H two हो गया। प्लास्टर ऑफ पेरिस क्या हो गया, C S O four half dot half H two हो गया। ठीक इसी तरीके से खाने का सोडा, धोने का सोडा, इन सब का नाम भी याद कर लेना। तो क्वेश्चन मैं एक बता रहा हूं, इससे रिलेटेड जो भी होगा वह तुम याद करो, बहुत इंपॉर्टेंट है। तुम्हारे एग्जाम में जरूर यही सब क्वेश्चन पूछा जाएगा और उन्हीं क्वेश्चंस को मैं यहाँ पर लेकर आया। तुम्हारे एग्जाम से रिलेटेड क्वेश्चन है ये। बिना बुझे हुए चूने का रासायनिक सूत्र लिखें। बिना बुझे हुए चूना क्या है, सी ए ओ है। तो बुझा हुआ चूना क्या हो गया, सी ए ओ एच का होल टू हो गया। तो इस तरीके के जो नाम है बच्चों उनको तुम याद कर लो। हो गया कंप्लीट। नया, मानव नेत्र के रंगीन भाग को क्या कहते हैं? तो मानव नेत्र से संबंधित कितने सारे क्वेश्चंस मैंने कराए हैं, याद करो। तो उस चैप्टर में मानव नेत्र तथा रंग बिरंगा संसार में लगभग सारे क्वेश्चंस मैंने कराए हैं। तो बच्चों यदि सारे तुम सीरीज को, तुमने एमसीक्यू सीरीज को देखा होगा तो लगभग क्वेश्चंस तुम जानते हो। तो क्या इसका आंसर कर दे कर सकते हो बच्चों? यह है आइरिस इंग्लिश में और हिंदी में क्या बोलते हैं, परितारिका। तो ये तुमने, मैंने तुम्हें बताया भी है, यदि नहीं तुमने देखा है तो अभी जाकर उस क्विज को देख सकते हो। टमाटर और इमली में कौन सा अम्ल पाया जाता है? ये अम्ल वाला मैंने याद कराया था, अम्ल क्षार लवण में याद करो जल्दी से। देखो टमाटर में ऑक्जेलिक अम्ल और इमली में क्या होता है, टार्टरिक अम्ल होता है बच्चों। तो इस तरीके से तुम यहाँ पर इन चीजों को याद कर लो, बहुत इंपॉर्टेंट है। विद्युत धारा द्वारा प्रदत्त ऊर्जा की दर का निर्धारण कैसे किया जाता है? तो विद्युत धारा द्वारा जो ऊर्जा का मतलब कितना ऊर्जा खर्च हो रहा है उसे हम लोग क्या कहेंगे, विद्युत शक्ति के द्वारा हम लोग इसको निर्धारित करेंगे।
सीसा और टिन का एक मिश्र धातु बहुत इंपॉर्टेंट है, देखो यहाँ भी पूछा गया है। मैंने जब सीरीज टेस्ट सीरीज बनाया था तो उसमें भी मैंने पूछा था यह क्या है बच्चों, सोल्डर। तो सारे मिश्र धातु को मैंने पढ़ाया था, धातु एवं अधातु वाला, जाकर तुम वहां पर टेस्ट सीरीज को देख लो, एमसीक्यू को देख लो। एक युक्ति का नाम बताएं जो विद्युत चुंबकीय प्रेरण की घटना पर कार्य करता है। तो विद्युत चुंबकीय प्रेरण की प्रेरण के सिद्धांत पर कौन कार्य करता है बच्चों, विद्युत जनित्र काम करता है। एकदम याद रखो ये सारे क्वेश्चंस कोई ना कोई जरूर तुमसे एग्जाम में पूछा जाएगा, तुम देख लेना। मैग्नीशियम की तरह रासायनिक अभिक्रियाशीलता दिखाने वाले दो तत्वों के नाम बताओ। तो मैग्नीशियम की तरह क्या हो जाएगा, कैल्शियम हो जाएगा और बेरिलियम होगा, क्योंकि इसका जो संयोजकता है वह क्या होगा, दो होगा। इस तरीके से एक ऐसे अधातु का नाम बताए जो सामान्य ताप पर द्रव अवस्था में पाया जाता है, वह है ब्रोमीन। और एक ऐसे अधातु का, एक ऐसे धातु का नाम बताए जो चमकीला होता है, याद आ रहा है अभी तुरंत टेस्ट में मैंने पूछा था एमसीक्यू में, यस वह क्या था, आयोडीन था। पवन चक्की में से उपयोगी ऊर्जा प्राप्त करने के लिए पवन का न्यूनतम वेग कितना होना चाहिए? देखो कितना ऊर्जा से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा गया है, पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा। आवर्त सारणी में हाइड्रोजन का स्थान किस वर्ग और किस आवर्त में है? तो वर्ग नंबर एक और आवर्त नंबर एक में है। किसी बिंब का अवतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब आभासी सीधा तथा बिंब से बड़ा पाया गया, वस्तु की स्थिति जल्दी बताओ। एक ही वह स्थिति है अवतल दर्पण में जहां वस्तु का जो प्रतिबिंब है वह बड़ा भी होगा, काल्पनिक भी होगा, सीधा भी होगा, फोकस तथा ध्रुव के बीच। ये मैंने बताया है, तुम देख लेना जाकर। एक प्राकृतिक सूचक का नाम बताएं, कितने सारे प्राकृतिक सूचक मैंने बताए, बहुत सारे। तो उसमें से एक क्या है, लिटमस है, हल्दी है, उड़हल का फूल है, फिर लौंग है, प्याज है, सब नाम लिख सकते हो तुम। अवतल लेंस के चश्मे का उपयोग किस दृष्टि दोष के लिए किया जाता है? तो निकट दृष्टि दोष के लिए। उत्तल लेंस का प्रयोग किसके लिए किया जाता है, जल्दी बताओ, याद कराया था मैंने, याद करो, बार बार मैं याद कराता हूं। ये निकट है तो निकट दृष्टि दोष के लिए अवतल, और ये दूर है तो दूर दृष्टि के लिए उत्तल। ये क्वेश्चन तो तुम्हें याद होगा यदि तुम हमारे चैनल से जुड़े हुए हो, हर एक चीज को देखते हो, तो ये सारे क्वेश्चंस तो तुम चुटकियों में आंसर कर पा रहे होगे। मैं एकदम कॉन्फिडेंट हूं बच्चों, और तुम्हें भी कॉन्फिडेंट होना चाहिए। तो बच्चों यदि तुम हमारे चैनल से लगातार पढ़ते हो, हर एक वीडियोस को देखते हो, पसंद आते हैं हमारे वीडियोस, हमारा चैनल पसंद आता है, तो बच्चों ये हमारा चैनल नहीं है, तुम्हारा ही चैनल है। तुम अपने चैनल का ग्रोथ करो बच्चों और इसका विस्तार करो, सब्सक्राइब बटन दबाकर ही तुम पढ़ाई किया करो। ओके, शेयर भी कर सकते हो तुम। साधारण नमक का रासायनिक नाम एवं सूत्र लिखें। तो रासायनिक नाम क्या है, सोडियम क्लोराइड, और सूत्र क्या है, NaCl। विद्युत परिपथ में एमीटर और वोल्टमीटर को किस क्रम में जोड़ा जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखो एकदम छांट छांट के जो क्वेश्चंस मैं यहाँ पर लाया हूं, तो ये मैंने नहीं लाया है, यह जो तुम्हारे प्रीवियस ईयर में ये जो क्वेश्चंस आए हैं वो सारे क्वेश्चंस हैं, तो इन्हीं में से कुछ ना कुछ पूछता है। जो प्रीवियस ईयर पुराने सालों के क्वेश्चन होते हैं उन्हीं में से एग्जाम में कुछ ना कुछ पूछा जाता है, तो यह भी उसी में है। एमीटर को श्रेणी क्रम में और वोल्ट मीटर को हम लोग पार्श्व क्रम में जोड़ते हैं बच्चों, याद रख लो। एक ऐसी अधातु का नाम लिखे जो चमकीला होता है, आयोडीन, अभी तुरंत बताया था। उस नियम का नाम लिखे जिसमें किसी चालक में प्रेरित धारा की दिशा ज्ञात की जाती है। प्रेरित धारा की दिशा को कैसे ज्ञात करते हैं? फ्लेमिंग का दक्षिण हस्त का नियम। तो वाम हस्त का नियम याद होगा, और ये क्या है? ये है वाम हस्त बच्चों, ये है दक्षिण हस्त का नियम। तो इसमें विद्युत धारा किस ओर प्रेरित होगी उसकी दिशा को हम लोग ज्ञात करते हैं। तो यह क्या है तुम्हारा? फ्लेमिंग का दक्षिण हस्त का नियम। मेंडलीफ की आवर्त सारणी में कितने आवर्त और समूह थे? तो मेंडलीफ के आवर्त सारणी में छह, यहाँ पर क्या है बताओ? छह आवर्त है और आठ क्या है? समूह है, वर्ग है, याद रखो। कठोर जल को मृदु बनाने में किस सोडियम यौगिक का उपयोग किया जाता है? कठोर जल को मृदु बनाने में सोडियम कार्बोनेट, या देख सकते हो इसे धोवन सोडा बोलते हैं। सोडियम कार्बोनेट को क्या बोलते हैं? धोवन सोडा। और सोडियम बाइकार्बोनेट को क्या बोलते हैं? खाने वाला soda. Sodium carbonate N A two C O three है ये, ठीक है। थोड़ा सा कुछ इस टाइप का गलती रहे तो तुम उसको सुधार लिया करो खुद से ही, लिखने में कभी-कभी गड़बड़ हो जाती है। N A two C O three. तंत्रिका तंत्र का संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई, देख लो यहाँ भी गड़बड़ है। इकाई को क्या कहते हैं बोलो जल्दी से, उत्तर क्या है? उत्तर है न्यूरॉन या तंत्रिका कोशिका। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक पादप हार्मोन का उदाहरण दे जो वृद्धि को बढ़ाता है। तो जिबरेलिन लिख सकते हो, ऑक्सिन लिख सकते हो। सामान्य जीन संरचना वाले जीवों को क्या कहते हैं? क्लोन कहते हैं। एक सामान्य जीन जीव है वैसा ही उसका भी संरचना है दो जीवों का, तो उसमें हम लोग क्या बोलेंगे? क्लोन बोलेंगे। जीन कहाँ पाए जाते हैं? तो गुणसूत्र में पाए जाते हैं या फिर डीएनए में पाए जाते हैं, इसका आंसर कर सकते हो। टिहरी बांध का निर्माण किस नदी पर किया गया? तो गंगा नदी पर किया गया। देखा बच्चों कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस था ये, तो यही सारे क्वेश्चंस हैं जो कि तुम्हारे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं अकॉर्डिंग टू बोर्ड। और साथ ही साथ बच्चों इस साल क्या हो रहा है कि बहुत सारे जगहों, मतलब लगभग सभी जगहों पे सिलेबस को कट किया जाएगा। तो सिलेबस को जब कट किया जा रहा है तो हो सकता है कि उस चैप्टर के क्वेश्चंस तुम्हें नहीं पूछे जाएं, लेकिन मैक्सिमम क्वेश्चंस तुम्हें पूछे जाएंगे। और एक चीज और, यदि तुम पढ़ रहे हो तो पूरी चीजों को पढ़ो, सिलेबस कट हो रहा है उससे तुम्हारा क्या लेना देना, पढ़ाई तो पूरा कर लो कम से कम, क्योंकि भविष्य में ये बहुत काम आता है बच्चों। यदि तुमको स्ट्रांग पढ़ाई सिर्फ मार्क्स के लिए नहीं लाते, स्ट्रांग बनने के लिए भी हम लोगों को पढ़ाई करना पड़ता है।
तो तुम बहुत ध्यान से सारे चीज़ों को पढ़ते जाओ और जो सिलेबस कट किया गया है उस पर थोड़ा कम ध्यान दो और जो सिलेबस में है उस पर थोड़ा ध्यान ज़्यादा दो। तो एक पर्टिकुलर बोर्ड पर बनाना थोड़ा मुश्किल हो रहा है, इसलिए मैं एक ओवरऑल बना रहा हूँ ताकि तुम्हें कोई दिक्कत ना हो। तो बच्चों नेक्स्ट वीडियो में जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे तुम्हारे लिए वह मैं लाने वाला हूँ। सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं एक साथ ला रहा हूँ साइंस का, और मैं देख रहा हूँ और भी अदर सब्जेक्ट्स के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं लेके आऊँ ताकि तुमको आसान पड़े तैयारी करना, तुम्हें पता चले कि कौन क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कौन क्वेश्चन इंपॉर्टेंट नहीं है। उस तरीके से कुछ क्वेश्चंस तुम्हारे दिमाग में यदि रहते हैं तो तुम उनकी तैयारी कर सकते हो। तो मैं मिल रहा हूं बच्चों तुमसे नेक्स्ट वीडियो में। यदि तुम हमारे चैनल से रेगुलर पढ़ते हो तो जो मैंने कहा वही करना बच्चों, सब्सक्राइब करके ही पढ़ना। Okay, thank you.